साथियों, ऑर्गेनाइजेशन रिपोर्ट का काम पूरा हुआ, हमने अप्रूव कर दिया है। मैं सिर्फ एक पंक्ति बोलूंगा, मैं उस काम के लिए नहीं आया हूं। एक पंक्ति बोलना चाह रहा था कि ये जो आज हम यहां बैठे हैं, 700 से ज्यादा प्रतिनिधि देश भर से, देखिए भीड़ जुटाना आसान है, 700 छोड़िए 7000 की भीड़ दिल्ली में जुट जाती है, और पैसा वैसा दे के भेजो तो 70,000 की भी रैली हो जाती है। लेकिन जिलों से चुन के, जिलों से मेंबरशिप वाले ऑर्गेनाइजेशन में लोकतांत्रिक चुनाव करवा के चुने हुए प्रतिनिधि देश भर से आए, ये बहुत लोग कर नहीं पाते हैं। संविधान में लिख देते हैं बहुत आसानी से, लेकिन मैं जानता हूं व्यवहार में होता नहीं है। और ये जो पूरी टीम बैठी हुई थी यहां पे, मैं पिछले 30 सालों से किसी ना किसी राजनीतिक संगठन से जुड़ा हूं, देखता रहा हूं, और हर राजनीतिक संगठन के संविधान में लिखा होता है लोकतांत्रिक चुनाव किए जाएंगे, नीचे की कमेटी से ऊपर की कमेटी बनेगी, जिले से राज्य की, राज्य से राष्ट्र की। मैंने एक भी संगठन में पिछले 30 साल में ये होते हुए देखा नहीं है। पहली बार कोई संगठन देख रहा हूं। ये हम दावा नहीं कर सकते कि हमने गांव से बनाई है, सच बात है गांव से नहीं बनाई है हमने, है ना, तो आदर्श हमने पूरा नहीं किया है। लेकिन मैं पहली बार देख रहा हूं किसी संगठन में सचमुच जिला लेवल की कमेटी चुनी गई, जिला लेवल की कमेटी ने राज्य की कमेटी को चुना और राज्य के सभी साथियों ने आके राष्ट्रीय कमेटी को चुना। ये बहुत समय बाद ऐसा राजनीति में शुभ काम हो रहा है। और ये जो सारी टीम यहां बैठी हुई थी, इस टीम के अथक प्रयास की वजह से, बहुत आसान था ये कहना आज ही अब वहां पे अच्छा आप इंदौर के अंदर अपना सम्मेलन कर लो, आप कर्नाटका में सम्मेलन कर लो, ये नहीं किया इन्होंने। इन्होंने कहा सम्मेलन कर लो, हम आपके पास एक राज्य का ऑब्जर्वर भेजेंगे जो आपके जिले से नहीं होगा। आप सबको मुसीबत आई होगी इसलिए आपको बता रहा हूं। और उसके साथ हर जिले में एक नेशनल ऑब्जर्वर भी आएगा। और ये सब काम करने के लिए कितने पैसे थे इनकी जेब में? जीरो। किसी ऑब्जर्वर को देने का बस का भाड़ा भी नहीं था हमारे पास। किसी तरह से लोगों को जुटाया, कहा कि भाई बड़ा काम है, पहुंच जाओ, किसी तरह से पहुंच जाओगे तो खाना वो लोग खिला देंगे। केवल इस भावना से काम हुआ।
और इस ऊर्जा, इस उत्साह के साथ बिना धेले पैसे के पूरे देश भर में ऐसा करके 114 जिलों में, देश के 114 जिलों में हमारे रिकॉर्ड के हिसाब से, लेकिन जब रिकॉर्ड गिन रहे थे तो उत्तराखंड के हमारे सहयोगी कह रहे थे नहीं नहीं हमारे 5 नहीं 6 हैं। राजस्थान के हमारे साथियों ने कल कहा नहीं नहीं 2 नहीं, गिनती गलत है आपकी, 3 है हमारे यहाँ पे, तो हो सकता है 114 से ज्यादा हो। 114 जिलों में ऐसा संगठन बना। हमारे आनंद जी राजनीतिक आंदोलनों को बहुत सालों से जानते हैं, जो बात करते हैं उससे बहुत अधिक जानते भी हैं। उनसे मैंने पूछा, आनंद जी आज से 30 साल पहले जिस समाजवादी आंदोलन को हम बहुत बड़ा बताते हैं उसका संगठन कितना था, कितने जिलों में था? तो मेरा सवाल समझ गए, कहते 100 जिलों में नहीं था, है ना। तो 100 जिलों से 114 जिलों में आपके पास संगठन है, और ऐसे लोगों का जो किसी स्वार्थ से नहीं, जिसको ये नहीं लग रहा कि कल मैं एमएलए बनने वाला हूं, जिसको ये नहीं लग रहा कि इसमें आमदनी होने वाली है, ये छोटी ऊर्जा नहीं है। और आपकी ऑर्गेनाइजेशन टीम ने ये बहुत अद्भुत काम किया है। अजीत भाई के नेतृत्व में इस पूरी टीम ने पूरे देश भर में भेज भेज के जो काम किया, उसके लिए सलाम इनको बहुत ज्यादा। अब जो सत्र है वो राजनीतिक प्रस्ताव का है। ये राजनीतिक प्रस्ताव क्या होता है मैं बता दूं, क्योंकि आजकल ये परंपरा हम छोड़ रहे हैं। अच्छा, वो बता रहे हैं कि राजस्थान का नाम लेना रिपोर्ट में रह गया था, संयोग से मैंने अपने आप ही उसको करेक्ट कर दिया और वहां एडहॉक टीम बनी है। राजस्थान की टीम ने वहां पे राजस्थान में एडहॉक टीम बन गई है, उसका जिक्र करना हम भूल गए थे। हमारे विज्ञान मोदी जी यहां पे बैठे होंगे, उनके साथ राजस्थान की टीम भी बैठी होगी। विज्ञान जी किधर? हाँ, विज्ञान मोदी जी। वैसे ये मैं परिचय भी करवा दूं क्योंकि आप सुबह स्टेज पे नहीं आए थे। सन 1977 में मैं राजस्थान में बच्चा था उस जमाने में, मेरी पैदाइश, मेरी परवरिश राजस्थान में हुई है। तो 1977 में अखबारों में खबर आती थी कि एक नौजवान राजस्थान का मंत्री बन गया है, एमएलए। और बाद में खबर आई कि इनके झगड़ों, इनकी बेईमानियों से तंग आके वो आदमी मंत्री बनने के बावजूद इस तरह की राजनीति से अलग हो गया और सच्चाई के गुमनाम रास्ते पे चला गया। वो नौजवान है विज्ञान मोदी, जो हमारे साथ है।
आज से 40 साल पहले राजस्थान के मंत्री बन गए थे, लेकिन सत्ता के समझौते नहीं किए। आप वहां राजस्थान में संगठन का इंचार्ज, संगठन की बागडोर संभाले हुए हैं। हमारे अकाउंट्स के बारे में जो चर्चा हुई, और जैसा कई साथियों ने बताया, ये तो मतलब वो अकाउंट है, जेब में पैसा है नहीं लेकिन अकाउंट है, और उसका एक एक कौड़ी का हिसाब किताब, हिसाब मांगने वाले ऐसे मांग रहे हैं जैसे कोई विजय मल्या के एम्पायर का हिसाब मांग रहा हो। उन्हें क्या बताएं, भैया जेब में तो पैसा नहीं है, किसका हिसाब मांग रहे हो। लेकिन उसमें शारदा जी और उनके साथ जो टीम रही, हमारे प्रत्युष बाबा हैं, प्रत्युष जी यहां कहीं हो तो, दाढ़ी वाले, सफेद दाढ़ी वाले बाबा जी यहाँ पे घूमते रहते हैं, तो उन्होंने इतना अद्भुत काम किया और हर जगह ढूंढते रहते हैं, नहीं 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 योगेंद्र जी ये 20 रुपए में नहीं, ये मैं तो 18 रुपए में चावड़ी बाजार में मिलता है, क्यों पैसा बर्बाद करें हम लोग, है ना। तो प्रत्युष बाबा जिन्होंने इतना अद्भुत काम किया, इस सारी टीम की जितनी सराहना की जाए कम है। और इनकी सराहना आप ताली से मत कीजिए, ताली बहुत बजा ली हमने सुबह, तो हम इस टीम की सराहना ऐसे करेंगे कि यहां पे एक डोनेशन डेस्क लगा हुआ है, है ना। उस डोनेशन डेस्क में जाते हुए जब हम पैसा डालेंगे तो उसका मतलब होगा कि मैं खाली ताली नहीं बजा रहा, ताली तो मुफ्त का काम है, मैं आपके काम की सराहना करते हुए आपके काम को आगे बढ़ाने के लिए अपनी जेब से कुछ डाल रहा हूं, तो वो दे के जाइएगा, वो सच्ची सराहना होगी, वो सच्ची ताली होगी। अब हमारा जो सत्र है वो है राजनैतिक प्रस्ताव का। राजनैतिक प्रस्ताव संगठनों में उसका मतलब यह होता है कि कोई भी संगठन जिसकी राजनैतिक दृष्टि हो, और Swaraj Abhiyan पहले दिन से उस मायने में राजनीतिक संगठन है, हमने पहले दिन से कहा है वैकल्पिक राजनीति बनाना हमारा काम है। ऐसा हर संगठन जब भी मिलता है देश और दुनिया की राजनीति पे अपनी दिशा बताता है कि देश दुनिया में पिछले 3 महीने में, पिछले 6 महीने में फला फला चीजें हुई हैं, इसके बारे में हमारी ये राय है, और उससे हमारी राजनीतिक दिशा बोध बनता है कि हमें क्या करना है। नहीं तो क्या होता है, रोज सुबह हम अखबार पढ़ते हैं, अखबार पढ़ के हाँ ये चीज तो अच्छी लगी, ये तो बुरी लगी, अरे बच्चों की तरह एक दूसरे की शिकायतबाजी क्यों कर रहे हैं, अरे कोई काम तो किया करो, नहीं नहीं ये तो बहुत बुरा है, गड़बड़ हो जाएगी। हमारी अपनी दृष्टि रहती है और उसके बाद हम संगठन में जाते हैं, संगठन की दृष्टि और हमारी दृष्टि मिलती नहीं है कई बार।
और ये राजनीतिक प्रस्ताव का मतलब ये है कि हमारा जो दर्शन है, दर्शन तो बहुत ऊंची चीज है, हमारे दर्शन की रोशनी में रोज सुबह अखबार में जो हम पढ़ते हैं उसकी व्याख्या कैसे करें। कभी कोई कश्मीर पे खबर आ जाती है, हमारे में से कुछ साथियों का खून खौल जाता है, कुछ साथियों को लगता है बिल्कुल वैसी क्या बात है, और फिर साथी मिलते हैं मेरे से पूछते हैं ये प्रशांत जी ने कैसे कह दिया कश्मीर पे ऐसी बात। दूसरे साथी कहते हैं इतना कुछ हो गया, आप लोग चुप रहे, आपने बयान भी नहीं दिया। ये इसलिए कि हम सब अपनी अपनी सोच लेके आए, पर आज जब हम एक राजनीतिक परिवार, एक राजनीतिक संगठन का हिस्सा बन गए हैं तो हमारी सोच भी जुड़ेगी, और वो सोच जोड़ने का काम करता है राजनीतिक प्रस्ताव। वो कहता है कि इस देश में जो घटनाएं हुई हैं उस घटनाओं को हम ऐसे समझते हैं और उसकी रोशनी में हम ये करेंगे। ठीक है, तो वो राजनीतिक प्रस्ताव आपके सामने है। आमतौर पे क्या किया जाता है राजनीतिक संगठनों में कि कोई साथी उसको पढ़ के सुना देता है, लेकिन जब वो पढ़ के सुनाता है लोग अपना फोन पे, मोबाइल पे SMS check करने लग जाते हैं। आज तो पता नहीं मोबाइल पे बहुत सारी चीजें मिलती हैं, तो लोग वो चेक करने लग जाते हैं, ध्यान बयान कुछ इधर चला जाता है, कोई सो जाता है, कोई चाय पीने चला आता है। तो हमने सोचा कि वो नहीं करेंगे। राजनीतिक प्रस्ताव हमारे पास है, हमारे साथी अभी आके बांटेंगे। तो मेरा अनुरोध है कि हम में से यहां पे राष्ट्रीय कार्यकारिणी, नेशनल वर्किंग कमेटी के जितने साथी हैं वो खड़े हो जाएं यहां पे। Can I request all the members of National Working Committee to please stand up? जी जी, जितने भी साथी हैं यहां, बहुत बढ़िया। 1 2 3 4 5, जो इस टाइम काम पे लगे हुए हैं अगले आधे घंटे वो हाथ ना खड़ा करें, वो पीछे उठ जाएं, क्योंकि दूसरे काम भी लगे हुए हैं ना। 25 लोग यहां हैं, हम 25 ग्रुप बनाएंगे और हर ग्रुप में बैठ के हम उस राजनीतिक प्रस्ताव को पढ़ेंगे। क्या होता है, कोई दूसरा बैठ के माइक से बोलता रहता है तो कुछ फर्क नहीं पड़ता, हम खुद पढ़ते हैं उस प्रस्ताव को तो वो हमारा प्रस्ताव होता है। और पढ़ने के बाद 4 सवाल मन में आए तो वहीं पूछेंगे, उस पर 2 मिनट चर्चा भी करेंगे। तो अब हम ये 25 साथी के लिए आप यहां पे कीजिए अंदाजन 20-20 लोग, 20-20 लोग अपना एक छोटा सा ग्रुप बना के बैठ जाएं और हर ग्रुप के अंदर एक साथी उनके साथ बैठ जाएगा। अगर हम खड़े रहें तो फायदा होगा कि उनके इर्द गिर्द ग्रुप बन जाएगा। कमला जी आपके साथ यहां ग्रुप बन जाए।
यहां पे 20-20 लोगों का ग्रुप, ये नीट डिवीजन का ध्यान मत कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता, थोड़ा सा बिखर जाएगा, हम दोबारा समेट लेंगे। हमारे विचार स्पष्ट होने चाहिए, कुर्सियां बिखर जाएंगी कोई बात नहीं है, कुर्सियां बाद में ठीक कर लेंगे। 20 ग्रुप बनाएंगे, 25-25 ग्रुप बनाएंगे और हर ग्रुप के साथ एक वर्किंग कमेटी का साथी बैठेगा। और अगर किसी को दिक्कत हो तो यहां सामने भी बैठ सकते हैं, यहां पे बैठने की भी जगह है। 25 ग्रुप, हर ग्रुप में अंदाजन 20 लोग।